Hello friends, welcome to KV special channel. आप सब जानते हो D triple S B preparation 2021 के लिए मैंने डिफरेंट सीरीज स्टार्ट की हुई है। अगर आप DSSSB PRT की प्रिपरेशन कर रहे हो तो साइकोलॉजी का कोर्स जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है वो मैंने स्टार्ट किया हुआ है, जिसमें मैं आपको न्यू एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग डिफरेंट टॉपिक्स कराती हूँ। सो प्लेलिस्ट का लिंक मैं आप लोगों के साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप लोग देख सकते हो। साथ ही मैंने जीके एंड हिंदी की भी सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसमें हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखते हैं और साथ में क्वेश्चंस के साथ साथ हिंदी के काफ़ी सारे कंसेप्ट भी सीख लेते हैं, है ना। तो स्टार्ट करते हैं ज़्यादा वक्त ना गवाते हुए। बस यही कहना चाहूँगी कि अगर फर्स्ट टाइम वीडियो से जुड़े हो या चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हो ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और सब्सक्राइब के साइड में एक बेल आइकन होगा, उसको प्रेस जरूर करना ताकि आपको सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहे। क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो, पूछा गया है कृतघ्न शब्द का विलोम शब्द है। तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि भाई विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, लोकोक्तियाँ, ये सारी चीज़ें ना आपको पाँच से छः बार ध्यानपूर्वक पढ़नी पड़ेगी। ध्यानपूर्वक मतलब केयरफुली पढ़नी पड़ेगी। अगर मैं केयरफुली कह रही हूँ ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि दो क्वेश्चन पढ़े और भाग गए, ये चीज़ नहीं, बिल्कुल अच्छे ध्यान से पढ़ना है। कृतघ्न शब्द का विलोम शब्द की बात करें तो बेटा हो जाएगा आपका कृतज्ञ आंसर। कृतज्ञ, कृतघ्न। कृतघ्न का मतलब क्या होता है एक बार ये और जान लीजिए, क्योंकि अनेक शब्दों में एक शब्द में ना अक्सर पूछा जाता है कि किए हुए उपकार को न मानने वाला। अगर किसी ने उपकार किया तो उसको नहीं मान रहा है कि ये उपकार किया है तो उसको कहते हैं कृतघ्न। और अगर कोई उपकार क्यों मानता है तो उसको कहते हैं कृतज्ञ। जो दूसरों को माने कि हाँ इसने मेरे ऊपर उपकार कर दिया, इसने मेरे ऊपर एहसान कर दिया, तो वो हो जाएगा कृतज्ञ। और ये किए हुए उपकार को न मानने वाला, और इसमें मैं जो कंफ्यूज होती थी तो मैंने यही ट्रिक बनाई हुई है कि कृत किए हुए उपकार को न मानने वाला होना तो उसमें न ही ढूंढ लो, मतलब कि कृतघ्न का न और ये वाला न मैंने कोरिलेट किया हुआ है ताकि मेरा कभी भी गलत ना हो। तो इस तरीके से मैं पढ़ती थी, तो यही चीज़ आप लोग भी फॉलो कर सकते हो। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टू, निवृत्ति शब्द किस शब्द का विलोम शब्द है? निवृत्ति का भाई प्रवृत्ति हो जाता है, तो यही कहा मैंने कि विलोम शब्द अक्सर देख पूछ लिए जाते हैं, तो ज़रूर देख लेना एक बार। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री पूछा गया है कारक में से, हे भगवान मेरी मनोकामना भी पूर्ण कीजिए, कारक भेद है। अब यहाँ पर नाइन को एक तो या दो अंडरलाइन करनी चाहिए थी, खैर कोई बात नहीं, ठीक है। तो आप लोगों को बताना चाहूँगी कि संबोधन, संबोधन कारक इस वजह से है क्योंकि जिसमें अगर हे, अरे, ओ इस टाइप के जो आते हैं ना, हे, अरे, ओ, और ये जो विस्मय आदि बोधक चिन्ह, कौन सा चिन्ह है ये वाला, बहुत बार पूछ लेते हैं इस वाले चिन्ह को भी, तो ये वाला चिन्ह भी याद रखिएगा। इसका नाम होता है विस्मयादि बोधक चिन्ह, जिसको आप इंग्लिश में कहते हो एक्सक्लेमेटरी मार्क या साइन। तो ये आपका हो जाएगा संबोधन कारक, जिसमें हे, अरे, ओ इस टाइप के हो ना, यहाँ पे हे है ना, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा संबोधन कारक। मूव ऑन करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो, शब्द को जब वाक्य में प्रयुक्त किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं। शब्द को जब सेंटेंस में, तो सबसे पहले ना यहाँ पर ना एक दो जानकारी आप लोगों को देना चाहूँगी बेटा कि शब्द जो है, ठीक है, वर्ड जो है वो भाषा की अर्थवान स्वतंत्र इकाई है। अगर आप लोगों से पूछा जाए डैश भाषा की अर्थवान स्वतंत्र इकाई कौन सी है, तो होता है वर्ड। ठीक है, वर्ड क्या है? एक मीनिंगफुल यूनिट है, meaningful unit of a language, meaningful unit of a language. तो ये, ये ज़रूर याद रखिएगा। अब हम बात कर रहे थे यहाँ पर कि शब्दों को जब वाक्य में प्रयुक्त किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं पद। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि पद क्या होता है, पद को भी जान लीजिए, थोड़ा सा समझने में क्या बुराई है, है ना। तो पद की रचना शब्द से होती है, पहले तो ये पता होना चाहिए, शब्दों से ही पद की रचना होती है। जब भी हम कोई वाक्य बनाते हैं ना तो उसमें जो भी वर्ड्स यूज होते हैं तो वो सबसे पहले तो पद बनता है, तब जाकर के वो वाक्य बनता है। किस तरीके से? अगर मैंने आप लोगों को कहा, उदाहरण देखोगे तो और ज़्यादा क्लियर होगा। अगर मैंने कहा कि बेटा लड़का शब्द क्या है, ये एक संज्ञा है, ये एक नाउन है। लड़का शब्द क्या है, ये एक नाउन है। जब हम वाक्य में प्रयुक्त कर रहे हैं तो हमने कहा कि लड़के खेल रहे हैं, या फिर मैंने कहा कि लड़कों ने खाना खा लिया है या अपना काम कर लिया है। तो बेटा मेन वर्ड तो आपका संज्ञा तो आपका लड़का था, लेकिन आपने इसका जो रूप बदला, लड़का शब्द का जो रूप बदला, लड़के किया, लड़कों किया, इस तरीके से, तो ये हो जाएगा बेटा आपका पद। ये इसको ही कहेंगे आपका, ये बन गया आपका संज्ञा पद, जिसमें परिवर्तन आ गया। लड़कों से हमने लड़का लड़के बना लिया है ना, लड़कों बना लिया, तो ये होता है पद। तो यही कहा गया है कि शब्द को जब वाक्य में प्रयुक्त किया जाता है तो उससे कहते हैं क्या, पद। I hope कि आपको ना हमेशा के लिए ये चीज़ याद हो गई होगी। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो। कौन सा वाक्य कृतज्ञ वा-, वाच्य वाक्य है? वाच्य मैंने ना आप लोगों को ना अच्छे तरीके से बता दिया है प्रीवियस दो तीन वीडियो से ना हर एक बार एक क्वेश्चन ज़रूर वाच्य से देखने को मिल रहा है। तो मैंने ना हर वीडियो में एलोबरेट किया है कि तीन तरीके के वाच्य होते हैं, काफ़ी अच्छे से तुम लोगों को बताया हुआ है। आशा करती हूँ कि वो याद होगा तो ढूंढ लोगे कि कृतवाच्य कौन सा है, है ना। कृतवाच्य तीन तरीके के वाच्य होते हैं, कौन कौन से होते हैं? कृतवाच्य होता है, फिर होता है कर्मवाच्य और तीसरा होता है भाववाच्य। कृतवाच्य में जो सब्जेक्ट होता है वो होता है वाच्य बिंदु, और कर्मवाच्य में जो ऑब्जेक्ट होता है आपका कर्म जो होता है वो होता है वाच्य बिंदु, और भाववाच्य में, भाववाच्य में जो आपका क्रिया होता है, भाववाच्य में जो क्रिया या वर्ब होती है वो होती है आपकी वाच्य बिंदु। तो यहाँ पर आपको देखना सब्जेक्ट जिसमें, सब्जेक्ट जिसमें केंद्र बिंदु होगा या सेंट्रल पॉइंट होगा, वाच्य बिंदु होगा। सुरेश द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, सुरेश द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, तो बेटा ये तो कर्म हो गया है ना, क्योंकि पुस्तक के ऊपर आ रहा है आपका बल, कर्म वाच्य हो गया ये तो। मुझे किसी अन्य से ज्ञात हुआ, तो यहाँ भी आपका जो है सब्जेक्ट के ऊपर फोकस नहीं है, है ना, यहाँ भी आपका ये वाला भी इस वजह से हो जाएगा गलत। रोशन पुस्तक पढ़ता है, अब बात आ रही है सीधी सीधी, रोशन पुस्तक पढ़ता है, ये जो सिंपल सेंटेंस आप देख रहे हो, मेन जो है किसके ऊपर फोकस है, आपके सब्जेक्ट के ऊपर है, रोशन के ऊपर है, है ना। तो ये हो जाएगा आपका कर्तृवाच्य का उदाहरण, ये वाला आपका वाक्य हो जाएगा कर्तृवाच्य। और लास्ट वाला जो सेंटेंस दिया वो है आजकल नींद नहीं खुलती, तो बेटा यहाँ तो नींद हो गया, यहाँ तो ये क्रिया वाला चीज़ हो गई, है ना। तो फिर आपका क्या है, थर्ड आंसर इस वजह से हो जाएगा राइट, रोशन पुस्तक पढ़ता है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स स्क्रीन पर देख सकते हो, पुरोहित शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है। तो मैंने एक चीज़ बताई हुई है, प्रत्यय जो होते हैं बेटा, प्रत्यय का पकड़ लेना है प, प से हो गया पीछे, ये लगेगा आपके शब्द के पीछे, और उपसर्ग कॉमन सेंस लगा लेना कि अगर प्रत्यय पीछे लग रहे हैं तो ये क्या लगेंगे आगे, ये क्या लगेंगे आगे। अब यहाँ तो ना सारा खैर आगे वाले एग्जाम्पल्स दे दिए, कई बार क्या करते हैं कि तीन तो ये वाले इस तरीके से दे दिए और एक एग्जाम्पल दे देंगे इत, और बच्चे सोचते हैं उपसर्ग शायद ना इन्होंने तीन तो ऐसे दिए एक अलग दिया है, तो हम ना ज़्यादा दिमाग लगा लेते हैं ना कई बार, तो ये सोचते हैं कि ना आ, ये लास्ट वाला ये बिल्कुल अनकॉमन सा दिया है, ये इसको ही टिक मार के आ जाते हैं और वही हो जाता है गलत। तो सबसे पहले तो यही याद रखना कि प्रत्यय जो होंगे वो पीछे लगेंगे, उपसर्ग जो होंगे वो आपका आगे लगेंगे। फिर पुरोहित में पूछा गया है उपसर्ग, तो बेटा पुरोहित में जो उपसर्ग लगा हुआ बेटा वो लगा हुआ है पुरह। पुरह जमी जमा हित जब बनेगा ना आपका तब बन जाएगा आपका पुरोहित। इसमें विसर्ग संधि बेसिकली यूज हुई है, तो पुरह राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो, अकिंचन शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। सबसे पहले आपको अगर अकिंचन ओ सॉरी अकिंचन का मतलब पता होगा तभी तो आप लोग पर्यायवाची शब्द का पता करोगे कि कौन सा है या कौन सा नहीं। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं अकिंचन की। कई बार अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में भी पूछ लिया जाता है कि जिसके पास कुछ ना बचाओ, जिसके पास कुछ ना बचाओ तो वो हो जाता है अकिंचन। तो बेटा अकिंचन होते हैं जो गरीब हो गए, बहुत गरीब, या फिर दरिद्र, निर्धन, ये सारे इसके पर्यायवाची हो जाएंगे। लेकिन याचक इसका पर्यायवाची नहीं होगा, क्योंकि याचक का मतलब क्या होता है, याचक का मतलब होता है मांगने वाला या फिर प्रार्थी, है ना, मांगने वाला या फिर प्रार्थी। जैसे आप पढ़ते हो ना, जब आप विलोम शब्द पढ़ते हो, दाता और याचक, दाता ये हो गया आपका देने वाला और ये याचक हो गया आपका मांगने वाला। ये विलोम शब्द में भी आ जाता है कई बार। तो यहाँ से ये दो तीन इन्फॉर्मेशन ना बिल्कुल याद रखना, ठीक है। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर एट स्क्रीन पर देख सकते हो, पर्यायवाची शब्द से है अगेन, ब्रह्मा शब्द का पर्यायवाची शब्द है, पूछा है ब्रह्मा शब्द का पर्यायवाची है। दामोदर की अगर बात करूँ तो बेटा ये कहते हैं आपको जो श्री कृष्ण भगवान है उनके लिए यूज होता है ये वाला वर्ड दामोदर। श्रीपति की अगर बात करूं, श्री कहते हैं लक्ष्मी को, तो श्रीपति किसको कहेंगे, लक्ष्मी के पति कौन, विष्णु भगवान जी, है ना। अनंग की अगर बात करूँ तो अनंग तो बेटा उसको ये जो कामदेव है, कामदेव को कहते हैं। पूछ ले जाते हैं ये, ये मत सोचना कि इनमें से कोई सा नहीं पूछा जाएगा। अगर मैं ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देती हूँ ना तो इनको भी बिल्कुल ध्यान रखना है, क्योंकि इनमें से भी क्वेश्चन बनते हैं। तो अब बचा क्या? ब्रह्मा। ब्रह्मा शब्द का पर्यायवाची कौन सा हो जाएगा? विरंची। और कुछ और पर्यायवाची शब्द यहाँ पर बताना चाहूंगी। अज हो, अज, विधि, विधाता, विरंची, प्रजापति। याद रखिएगा, प्रजापति, चतुरानन, तो ये कुछ शब्द है जो पर्यायवाची है किसके? ब्रह्मा के। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर नाइन। अगेन पर्यायवाची से देख लेना कितना जोर दिया हुआ है पर्यायवाची पर। देखो, पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? पूछा है कि पृथ्वी का कौन सा नहीं है। बेटा यहाँ पर देख लीजिए, तो इला की अगर बात करूँ तो इला हो जाएगा, पर्यायवाची है पृथ्वी का, धरित्री भी है, उर्वी भी है, और लेकिन तर्णिज्ञा, तर्णीजा नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तर्णीजा, option number C. Next question है क्वेश्चन नंबर टेन, अवनति शब्द का विलोम शब्द है। अवनति शब्द का विलोम शब्द है उन्नति, उन्नति, अवनति। ठीक है, उन्नति, अवनति, ये होता है विलोम शब्द। सो, यहाँ पर होते हैं आपके दस क्वेश्चंस खत्म। आशा करती हूँ आप लोगों को सीरीज पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। I will be thankful to you. अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस चीज़ का वेट कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करो। And don't forget to press the bell icon. आपने वीडियो देखी उसके लिए thank you so much and all the best for your future.